तियो ते दिली देवेच वेत्मां ते आरुन जेटली प्रेस कॉंफिन्स नू संबोधन कारनाया ने आओ तो सुद्धा लेचलते हैं तिली महत्वपूर्ण निर्ने हुए है एक निर्ने है कि National Policy for Skill Development and Entrepreneurship 2015 इसको अप्रूव किया गया है The policy aims to align supply with demand, bridging existing skill gaps, promoting industry engagement, operationalize a quality assurance framework, leveraging technology and purporting apprenticeship to tackle the identified issues. इसके अथिरिक्त common norms for skill development schemes implemented by the government of India और एक skill development mission ये तीनों को अप्रूव किया गया है इसके पीछे मूल उद्देश ये है कि जो लोग बहुत अधिक higher education में नहीं जा पाते और एक सीमित शिक्षा के बाद उनको skill करना और skill करने के लिए उनको training देने के लिए सरकार के 21 मंत्राले हैं जिसमें अलग-अलग योजनाए हैं इन तमाम 21 के 21 मंत्राले की जो योजनाए हैं उनको common norms के मताबिक उनमें समनुए लाना ताकि इन नौजवानों को महिलाओं को रोजगार के लिए तैयार किया जा सके प्लमिंग और कारपेंटरी से लेकर ड्राइविंग और हेर कटिंग मतब इसे सैकडो किसम के प्रोफेशन्स हैं जिसके लिए स्किलिंग चाहिए और जिन लोगों को बहुत ज्यादा higher education का लाब नहीं मिलता इन स्किल्स के लिए उनको तैयार करना ये तीनों निर्णे उसके संबंध में दिये गए हैं एक national council होगी जिसके प्रधान मंत्री जी की अध्यक्षता में होगी steering committee होगी जिसके skill development के मंत्री chair करेंगे और इसको लागू करने का जो डायरेक्टरेट होगा वो skill development department के जो सचिव है वो उसके program निर्देशक एक प्रकार से होंगे उसको lead करेंगे इससे करोणों की संख्या में दोदेश के नौजवानों को skill किया जाए और skill development मंत्राले एक प्रकार से nodal ministry होगी जो इस सब norms के मुताबिक जितनी भी skilling institutions और कारिकरम है सरकार के विभिन मंत्रालियों में उसको एक platform पे लाने का प्रयास करेगी मुझे इतना ही कहना था क्रिशी मंत्री जी और और सेक्रेटरी skill development इस पे कुछ कहना चाहेंगे तो बोटाएंगे किर्शी वाजार के शंबंध में चुकि राज्यों के माध्यम से होना है तो पिछली एक वरस के अंदर सभी राज्यों के जो विपन्नन के मंत्री हैं और अधिकारियों के साथ बाचित करते करते सभी राज्यों ने लगभक्स बात्कुर्स्व बिकार किया और इस दिसा में काम तेज किया कि राज्यों के अंदर एक प्लेठ फारम एक राज्य के ही अंदर अधी 20 मंडी है तो अलग-अलग कानून है तो इस दिशा में सभी राज्यों ने त्रियास कर दिया है बिहार और खेरल में चुकि ये बेवस्था नहीं है मंडी का तीन दोनों को छोड़कर उतर प्रदेश की सरकार भी से शामत हो गई है और करनाटक ने इस दिशा में बहुत आगे काम किया है अगर गणी भूंका निवाई है तो 9 जुलाई को 9-10-2 दिन देश के सभी किर्शी के जो गिपन्नन मंत्री हैं डाइरेक्टर हैं और किर्शी सची मेरे साथ हुबली जा रहे हैं और उसका धैन भी करेंगे और अपने अपने राज्यों में जो काम कर रहे हैं उसको उनको इनसे मदद मिलेगी और आज भी सभी राज्यों के अधिकारियों को अभी बोलाया है सोचिम के माध्धम से 12 बजे एक काजकम है तो इस दिशा में एक साल से जो प्रयास हो रहे थे तो राज्यों के अंदर अभी एक प्लेटफर्म आने की स्तिति लगभग बन गई है और इसी साल हम पूरे देश के लिए निस्नल अगरिकल्चर मार्केट का एक लांच करेंगे हम और राज्यों को भी जोड़ेंगे और इस साल 200 कर रूपिया इसके लिए रखा है कि 585 जो मंडियां है उनको हम इनिस्टराइस टिक्चर आईटी के हैंट्स भी उनको देंगे दो-दो और कम्पूर्टर की बेवस्था करेंगे तो इस प्रकार से मुझको लगता है कि पूरे देश के अंदर धीरे-धीरे रास्तिय क्रिशी बजार के नेट वर्ट से पूरा भारत का जो क्रिशी उपज मंडि है जुडने की दिशा में हम बहुत तेजी से आगे बढ़ेंगे प्रधान मंत्रिशी जाई जोजना के समंध में विस्थार से बताया गया है यह जिला लेवेल पर सेलेक्शन कम्यूटी होगी और जो प्रखंड के अंदर से यह सारे उसको सहजोग मिलेंगे ब्लॉक लेवेल पर वो प्लान बनाने में सहजोग करेंगे हर ब्लॉक से अधिकारी सहजोग करेंगे तो जिला की जो समीती होगी उसके अलाबाई कूप समीती भी होगी जो नीचे से जोजनाओं को तयार करके लाएगा और जिला एरिगेशन प्लान बनाएगा और राज कमीटी जो होगी उसका सेलेक्शन करेगा और राज कमीटी जो होगी तो उसमें हमारे तीन मंत्राले के जलसंसाधन मंत्राले किर्शी मंत्राले और ग्रामिन विकार्श मंत्राले के तीन अधिकारी भूस कमीटी में रहेंगे और आस्टी अस्तर पर प्रधान मंत्री जी उसकी मुनिट्टिम करेंगे सानु फॉलो करो ट्विटर ते खबरानाल जुड़े रहो दिन रात